नमस्कार, आज हम लोग बात करेंगे सुपरफिशियल माइकोसिस के बारे में, जिसमें पहला लेक्चर जो हमारा होगा वो सरफेस पर फंगल इन्फेक्शन को फोकस करके होगा। इसमें हम बात करने वाले हैं Pityriasis Versicolor, टीनिया नाइग्रा के बारे में, पिडेरा के बारे में बात करेंगे। सबसे पहले आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं इसमें हमारा फोकस क्या होगा। यहाँ पर हम कवर करने वाले हैं माइक्रो का माइक्रो का जो फंगस का टॉपिक है वो पूरा का पूरा यहीं पर हम कवर कर लेंगे। डर्मा के सारे के सारे टॉपिक को हम लोग कवर करेंगे। ऑब्जेक्टिव के पॉइंट ऑफ व्यू से ये सारी चीजें कवर होंगी। तो माइक्रो में जितने भी एमसीक्यू बनेंगे, डर्मा में जितने एमसीक्यू बनेंगे उसको एक साथ कवर कर लेंगे। तो पूरा का पूरा जो डिफरेंशियल डायग्नोसिस बनाने के जो तरीके हो सकते हैं, फार्मा की बेसिस पर हम इस कैस, इसको कैसे सॉल्व करेंगे, वहां पर भी हम एमसीक्यू के पॉइंट ऑफ व्यू से इसे सॉल्व करने का प्रयास करेंगे। तो पूरा का पूरा कॉम्पिटिटिव ओरिएंटेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से हम तीन अलग-अलग लेवल पर कवर करने की कोशिश करेंगे, जहां ये टॉपिक जिस जगह से रिलेटेड होगा उससे कनेक्शन बनाते हुए एमसीक्यू को सॉल्व करने की कोशिश की जाएगी। अभी हम बात कर रहे हैं सुपरफिशियल माइकोसिस की। इसके डिटेल में अगर चलने की कोशिश करें तो सबसे पहले हमें एनाटॉमी ऑफ एपिडर्मिस को समझने की जरूरत है। यहां पर देखिए जिस पॉइंट को मेंशन किया गया है इस पर फोकस करने की जरूरत है। अगर आप देखें तो डेड सेल्स जो स्किन के सरफेस पर पाए जाते हैं, अगर वहां कोई फंगस उगता है तो वो सरफेस फंगल इन्फेक्शन कहलाता है। तो इसे सरफेस माइकोसिस कहते हैं। यहां पर इस जोन में जो भी होगा वो सरफेस पर फंगल इन्फेक्शन होगा। इसकी खास बात यह होगी कि ये डेड लेयर पर कोई फंगल इन्फेक्शन होगा। इसी के तहत हम बात करने वाले हैं Pityriasis Versicolor, जिसे टीनिया वर्सिकोलर कहते हैं, टीनिया नाइग्रा और पिडेरा के बारे में हम इसी लेवल पर डिस्कस करने वाले हैं। बहुत अच्छे से पता होना चाहिए क्योंकि पूरी की पूरी माइक्रो हम पढ़ लेते हैं, समझ में नहीं आता है पॉइंट कहां से दिया गया है। इसके बाद अगले लेवल पर जब हम डिस्कस करते हैं तो यहां पर क्यूटेनियस लेयर में कौन-कौन से फंगल इन्फेक्शन हो सकते हैं। तो यहां जो कॉर्निफाइड लेयर है, इस कॉर्निफाइड लेयर के जोन में कौन-कौन से फंगल इन्फेक्शन, जस्ट नीचे कौन-कौन से फंगल इन्फेक्शन हो सकते हैं उसके बारे में हम बात करेंगे, जो क्यूटेनियस फंगल इन्फेक्शन के टारगेट के रूप में हम लोग डिस्कस करेंगे। टारगेट पूरा का पूरा होगा, हम एमसीक्यू चाहे सरफेस फंगल इन्फेक्शन हो चाहे क्यूटेनियस सरफेस इन्फेक्शन हो, एमसीक्यू को साथ ही साथ माइक्रो और डर्मा दोनों को कवर करते हुए चलेंगे। यहां तक जितना भी हम लोगों ने डिस्कस किया है, चाहे क्यूटेनियस लेयर कॉर्निफाइड लेयर की बात करें, चाहे ऊपर के डेड लेयर की बात करें, यहां पर जो फंगल इन्फेक्शन होंगे वो सुपरफिशियल माइकोसिस होता है। जब ये डर्मिस को इन्वॉल्व करने, डर्मिस के नीचे सबक्यूटेनियस लेवल पर इन्वॉल्व करने लगे तो वो दूसरे लेवल पर अगले टॉपिक का हमारा हिस्सा होगा। यहां पर आपको फोकस करना होगा डर्मिस पर कैसे कोई फंगल इन्फेक्शन हो सकता है। तो आप जानते हैं कोई बाहरी ब्रीच करके कोई फंगस यहां पर पहुंचेगा तो कोई यहां पर इन्फेक्शन तभी पहुंच सकता है जैसे मान लीजिए कोई ट्रॉमा की वजह से डर्मिस को इन्वॉल्व कर सकता है, सबक्यूटेनियस लेवल को इन्वॉल्व कर सकता है।
उस पर कैसे इन्वॉल्वमेंट होगा, कैसे कोई ट्रॉमा की हिस्ट्री दी जाएगी, कैसे वहां पर कोई थॉर्न प्रिक इंजरी की बात कही जाएगी, उन सारी चीजों के बारे में भी हम आगे डिस्कस करेंगे। लेकिन अभी जो हमें फोकस करना है वो सिर्फ और सिर्फ इस डेड सेल के लेवल पर फोकस करना है। उसके बाद हम क्यूटेनियस लेयर पर चलेंगे, स्ट्रेटम कॉर्नियम या उसके आसपास कोई फंगल इन्फेक्शन होगा उस बात करेंगे। तो जो सरफेस के लेवल पर मैंने आपको कहा डेड लेयर पर हमें बात करनी है। सरफेस पर कौन कौन से होंगे एग्जाम्पल रटे रहना है, Pityriasis Versicolor, Tinea nigra. Pityriasis Versicolor को टीनिया वर्सिकोलर भी कहा जाता है, टीनिया नाइग्रा। इसके बाद पिडेरा, पिडेरा के भी दो टाइप्स हैं, व्हाइट और ब्लैक। ये पूरा का पूरा सरफेस पर होने वाला प्रॉब्लम है जो स्टूडेंट सही तरीके से नहीं पढ़ते हैं या किताबों में भी सही तरीके से नहीं दिया गया है, तो माइक्रो और डर्मा दोनों में ही काफी ये कंफ्यूजन क्रिएट करता है। हमें अच्छे से पता होना चाहिए। और जब इस सरफेस की बात कर रहे हैं तो क्या-क्या कैरेक्टरिस्टिक्स मिलेंगे। पिगमेंटेड लीजन होगा टार्सो या ट्रंक पर। इसी तरीके से टीनिया नाइग्रा, ये ब्लैक मैकुलर लीजन होगा पाम पर। तो यहां पर हाइपोपिगमेंटेड है, जहां आप देखेंगे Pityriasis Versicolor हाइपोपिगमेंटेड होगा, Tinea nigra, nigra means blackish, black macular lesion palm पर होगा। पिडेरा की बात करें तो यहां dirty, gritty, dark gritty deposition hair में देखने को मिलेगा, जबकि यहां soft whitish granules hair shaft पर देखने को मिलते हैं, जिसे हम व्हाइट पिडेरा कहते हैं। ये सभी सभी डायग्नोस किए जाते हैं माइक्रोस्कोपी के द्वारा और इन्हें हम टॉपिकल प्रिपरेशन से ट्रीट कर सकते हैं। इसके लिए बहुत ज़्यादा परेशान होने की बात नहीं होती। कौन-कौन से मेडिसिन देंगे वो हम फार्मा के पॉइंट ऑफ व्यू से यहीं पर कवर करने की कोशिश करेंगे। तो यहाँ पर न सिर्फ माइक्रो डर्मा बल्कि फार्मा भी हमारा एंटी फंगल ड्रग्स का कवर होगा। तेजी से इन सारे पॉइंट्स को रिकॉल कर लेते हैं। हमें क्या-क्या स्टडी यहाँ पर करना है। सुपरफिशियल माइकोसिस के बारे में बात करनी है, जिसमें एपिडर्मिस, डर्मिस और सबक्यूटेनियस फंगस। तो डर्मिस और सबक्यूटेनियस के लेवल पर कोई ब्रीच करके फंगस पहुंचता है। एपिडर्मिस में तो ऊपर ही होगा, जिसमें मैंने कहा डेड लेयर या सरफेस के लेवल पर। दूसरा मैंने आपसे कहा क्यूटेनियस, क्यूटेनियस के मामले को अलग लेवल पर डिस्कस करेंगे। अभी हम सिर्फ और सिर्फ डेड लेयर पर बात कर रहे हैं, तो डेड लेयर या सरफेस माइकोसिस की बात कर रहे हैं। उसके बाद क्यूटेनियस लेवल पर जब बात करेंगे तो कॉर्निफाइड लेयर ऑफ स्किन की बात की जाएगी। डर्मिस और सबक्यूटेनियस, जिसके बारे में मैंने आपको बताया कोई ट्रॉमा की हिस्ट्री दी जाएगी, वो बाद में हम डिस्कस करेंगे। चलते हैं सरफेस माइकोसिस की बात करते हैं। इसमें हमें तीन एग्जाम्पल्स पढ़ने, Pityriasis Versicolor, टीनिया नाइग्रा और पिडेरा के बारे में, व्हाइट एंड ब्लैक पिडेरा के बारे में हमें स्टडी करना है। सबसे पहला एग्जांपल लेते हैं Pityriasis Versicolor, जिसे टीनिया वर्सिकोलर भी कहा जाता है। आपने बहुत सारे लोगों की बॉडी में इस तरीके के व्हाइट पैचेस, हाइपोपिगमेंटेड पैचेस देखे होंगे। ये होता क्या है, इसके बारे में हमसे क्वेश्चन, इसको जूम करके दर्शाने का मकसद सिर्फ इतना सा था कि हम इसे देख सकें कैसे हो रहा है। तो स्ट्रेटम कॉर्नियम को जो सबसे बाहरी डेड लेयर होती है उसको ये अफेक्ट करता है। किसके द्वारा होगा? मैलेसीजिया फरफर, एक यीस्ट होता है उसके द्वारा होता है। यह न सिर्फ मैलासीजिया फरफर Pityriasis Versicolor या टीनिया वर्सिकोलर कॉज करता है। कई बार ये फॉलिकुलाइटिस भी कॉज कर देता है, सिबोरिक डर्मेटाइटिस भी कॉज कर सकता है। यहाँ पर सिबोरिक डर्मेटाइटिस को दिखाने का प्रयास किया गया है, आपको बाद में इस पर डिटेल में डिस्कशन होगा। हम सिर्फ इतना सा डिस्कस करना चाहते हैं कि Pityriasis Versicolor मैलासीजिया फरफर के द्वारा होता है, जो फॉलिकुलाइटिस सिबोरिक डर्मेटाइटिस भी कॉज करता है। तो ये कहां पर Pityriasis Versicolor अफेक्ट हो रहा है? स्ट्रेटम कॉर्नियम पर। किसके द्वारा होगा? नाम दिया जा चुका है मैलासीजिया फरफर के द्वारा। ये है क्या? यीस्ट है। मैलासीजिया न सिर्फ Pityriasis Versicolor कॉज करता है, टीनिया वर्सिकोलर न सिर्फ कॉज करता है, बल्कि ये फॉलिकुलाइटिस, सेबोरिक डर्मेटाइटिस जैसे मामले भी। हाइपोपिगमेंटेड होने के नाचे नाते विटिलिगो या उससे मिलती जुलती इसकी कंडीशन होती है। डिफरेंशियल डायग्नोसिस के बारे में आगे हमें डिस्कस करना है। टीनिया वर्सिकोलर भी हाइपोपिगमेंटेड हो सकता है, पिट्रियासिस एल्बा भी हो सकता है, स्क्लेरोडर्मा भी हो सकता है, कुछ व्हाइट स्कार भी हो सकते हैं। तो कई बार यह विटिलिगो के जैसा इसकी प्रेजेंटेशन हाइपोपिगमेंटेशन के साथ ये नजर आता है। तो इसका जो मोस्ट कॉमन साइट है फेस होता है, अपर आर्म होगा, चेस्ट होता है, बैक होता है। स्किन जो टीनिया वर्सिकोलर के द्वारा अफेक्ट की जाती है, अधिकतर मामलों में आपको व्हाइट व्हाइट पैचेस नजर आएंगे। कुछ मामलों में ये डार्कर भी हो सकता है, रेडिश भी हो सकता है। मैलासीजिया फरफर के द्वारा होने वाली ये समस्या उन जगहों पर, उन स्पॉट्स पर ज्यादा होगा जहां पर फैटी टिश्यू ज्यादा मिलेंगे। तो मैलासीजिया नॉर्मली इनहिबिट करता है ह्यूमन के स्किन पर, स्पेशली सिबोरिक या लायोफिलिक फंगस है, तो इसलिए फैटी टिश्यू जहां पर जहां ज्यादा वैक्सी डिपोजिशन होता है वहां पर नॉर्मल ये पाया जाता है। लेकिन यह कई बार इतना एग्जेगरेटेड वे में ग्रोथ कर लेता है कि इसकी वजह से बहुत ही ज्यादा एक एरिया में फंगस या यीस्ट लाइक ये फंगस मैलासीजिया फरफर का ग्रोथ होने लगता है। यह लायोफिलिक फंगस है, इसलिए आपको ध्यान में रखना है। और आपको ध्यान रखना है हेयर फॉलिकल के आसपास सीबम या वैक्सी मटेरियल ज्यादा होता है, इसीलिए फॉलिकुलाइटिस कॉज करता है। नॉर्मली पेरीफॉलिकुलर एरियाज के आसपास इसका ग्रोथ बहुत तेजी से होता हुआ देखा जाता है। इसका lesion macular area of discolouration, अधिकतर मामलों में यह हाइपोपिगमेंटेड नजर आता है, इसलिए इसका डिफरेंशियल डायग्नोसिस विटिलिगो के जैसा या कुछ और दूसरे मामलों के जैसा नजर आता है। साइट भी मैंने आपको बताया, skin of chest, abdomen, upper limb और बैक को ये इन्वॉल्व करता है। सेबोरिक डर्मेटाइटिस, ये सेबोरिक डर्मेटाइटिस किस रूप में नजर आएगा? अगर इसके द्वारा सेबोरिक डर्मेटाइटिस होगा तो वो एरिथेमेटस, प्रियोराइटिक, स्केली लीजन होगा, जो कि आईब्रोज के आसपास, मुस्टैच के आसपास, नेजोलैबियल फोल्ड के आसपास, स्कैल्प पर देखने को मिलता है। ऐसा माना गया है कुछ स्पेशल पाथवे हैं जो डाइजेस्ट करके ओलेइक एसिड को रिलीज करते हैं, जिसके कारण स्ट्रेटम कॉर्नियम में पेनिट्रेशन होता है और इसके कारण हाइपर प्रोलिफरेशन रिपेयर प्रोसेस होती है जो इन्फ्लेमेशन के साथ नजर आती है, जो अल्टीमेटली सेबोरिक डर्मेटाइटिस के रूप में नजर आता है। इसका क्लिनिकल स्पेक्ट्रम देखें, शुरुआती दौर में देखिए हाइपोपिगमेंटेड ही मामले हैं, उसके बाद यह ग्रोथ करने लगता है और उसकी वजह से यहाँ पर सेबोरिक डर्मेटाइटिस जो शुरुआती दौर में माइल्ड होगा, मॉडरेट होगा, उसके बाद सीवियर, लास्ट में इसको सोरियासिस जैसा इसका ओवरलैपिंग पिक्चर देखने को मिलता है। तो शुरुआती दौर में वही मैलासीजिया फरफर के माइन्यूट मामले होंगे जो सेबोरिक डर्मेटाइटिस तक पहुंच जाते हैं। एरियाज कौन-कौन से होंगे, वही फॉलिकुलाइटिस वाले मामले, moustache, nasolabial fold, scalp, eyebrows के आसपास। क्वेश्चन सीधे पूछा गया है एरिथेमेटस प्रुराइटिक स्कैली लीजन, ये सीधे क्वेश्चन की लैंग्वेज रही है। एरिथेमेटस, प्रुराइटिक, नेजोलेबियल फोल्ड के आसपास पीजीआई में इस यही क्वेश्चन की लैंग्वेज रही है। आपको पता है यहाँ पर कॉर्नियल लेयर का इन्वॉल्वमेंट है, सबसे सुपरफिशियल डेड लेयर का इन्वॉल्वमेंट है, इस वजह से सारे पिक्चर देखने को मिलते हैं। ये इनिशियली कॉन्फ्लुएंट होता है, स्केली होता है, इसमें फाइन पाउडरी ब्रैनी लाइक आपको वहां पर स्केल देखने को मिलते हैं। ये वेरियस कलर के होते हैं, इसमें इचिंग अनयूजुअली देखने को मिल पाता है। वेरियस कलर के लीजन होते हैं, इसलिए इसका नाम टीनिया वर्सिकोलर। इसमें इचिंग बहुत यूजुअल फाइंडिंग नहीं होती है, कई बार क्वेश्चन में दिया जा सकता है तो उससे घबराना नहीं है। पीजीआई में क्वेश्चन पूछा गया, 3 month old infant is having thick scales on scalp with dandruff, erythematous scaly lesion on nasolabial fold are also present. Diagnosis is, इसका डायग्नोसिस क्या हो सकता है आप देख सकते हैं। अभी हमने इसका पूरा का पूरा क्लिनिकल पिक्चर आपको बता रखा था। ये एटोपिक डर्मेटाइटिस नहीं होगा, सेबोरिक डर्मेटाइटिस है, जीरोटिक एक्जिमा भी नहीं होगा। इन सभी के बारे में आगे हम डिस्कस करेंगे। नैपकिन डर्मेटाइटिस भी नहीं होगा, नैपकिन डर्मेटाइटिस का तो कोई कारण ही नहीं बनता है। एटॉपिक डर्मेटाइटिस या कॉन्टैक्ट डर्मेटाइटिस में कोई हिस्ट्री होगी, 2 ईयर से कम एज का बच्चा होगा। यहाँ पर 2 ईयर से कम की हिस्ट्री है, 3 मंथ्स की बात है, लेकिन डेंड्रफ के साथ है, सेबोरिक डर्मेटाइटिस ही होना चाहिए। अब इसके बाद हम बात करेंगे डायग्नोसिस कैसे बनेगा। तो स्पेसिमेन को लेना है, स्किन की स्क्रैपिंग करनी है, वुड लैंप में इसको देखना है। वुड लैंप में जब देखने की कोशिश करते हैं, फिर Pityriasis Versicolor को देखना है तो सैंपल सीधे तौर पर देख लें और उसे शार्प ब्लेडेड इंस्ट्रूमेंट के द्वारा देखेंगे, खुरच करके वुड लैंप में देखा जा सकता है, जो कि अल्ट्रावायलेट रेडिएशन को प्रोड्यूस करके देखने में मदद करता है। डायरेक्टली विजुअलाइज कर सकते हैं हम के ओ एच माउंट के साथ। इसमें स्पैगेटी देखिए, यहाँ पर कुछ बनाना लाइक और मीट बॉल लाइक अपीयरेंस दर्शाता हुआ, ग्रेप का शेप दर्शाता हुआ इसका रीजन नजर आता है। तो को के ओ एच हो चाहे वुड लैंप हो, उसमें इसको देखा जा सकता है। डायरेक्ट विजुअलाइजेशन के लिए के ओ एच वुड्स लैंप में भी देख सकते हैं। कल्चर कराना इसका थोड़ा मुश्किल होता है, ये बहुत हद तक कल्चर नहीं हो पाता है। अगर इसको कल्चर कराना है तो ऑलिव ऑयल की लेयरिंग लगाने की जरूरत होती है ताकि यह एस डी के बजाय ऑलिव ऑयल की जब लेयरिंग कर दी जाएगी तो अच्छे से ग्रो कर पाता है। पेल येलो फ्लोरेसेंस के साथ ये नजर आता है वुड लैम्प्स में। यहाँ पर वुड लैम्प्स में एग्जामिनेशन करने पर पेल येलो फ्लोरेसेंस के साथ ये रीजन देखने को मिल रहे हैं, बहुत ज्यादा क्लियर हो जाते हैं, आप देख सकते हैं इस तरीके की क्लियरिटी के साथ ये मिलने लगता है। यहाँ पर केओएच जब स्किन की स्क्रैपिंग की जाती है तो देखिए budding yeast like cells, short angular hyphal form आपको देखने को मिलेगा। यहाँ पर देखिए कुछ meat ball like, banana grapes like appearance दर्शाते हुए जोन भी नजर आ रही हैं। वुड लैम्प्स में पूरे पूरे स्किन में देखा गया पेल येलो फ्लोरेसेंस, केओएच पर yeast like cells with short branches filaments के नजर आ रहे थे छोटे छोटे, क्योंकि वो यीस्ट लाइक जो सेल्स हैं वो आप समझ सकते हैं बडिंग करती हैं, इसलिए ऐसा होता है। Spaghetti and meat ball appearance जिसमें बनाना और ग्रेप्स लाइक अपीयरेंस के साथ ही नजर आते हैं। मैंने आपको बताया कल्चर करना इसका मुश्किल होता है। मेलासीजिया फंगल का कल्चर बहुत ज्यादा मदद नहीं कर पाता है क्योंकि यह हमारे नॉर्मल स्किन का फ्लोरा है, तो आप बहुत हद तक अगर इसकी फाइंडिंग पा रहे हैं तो आप बहुत क्लियरली नहीं कर सकते। दूसरी बात यह है कि इसको एस डी ए अगार पर ग्रो कराने में ज्यादा बेनिफिट नहीं मिलता है जब तक आप ऑलिव ऑयल की लेयर ना लगाएं। इसको एस डी ए पर ग्रो करा पाना मुश्किल होता है, ऑलिव ऑयल की लेयरिंग करके इसको ग्रो कराई जाती है। नीट में एक बार क्वेश्चन पूछा गया है, वो कौन सा ऐसा फंगस है जो कि डिफिकल्ट होता है टू आइसोलेट कल्चर। तो which of the following fungi is are difficult to isolate culture. पहला कैंडिडा, दूसरा डर्मेटोफाइट्स, तीसरा क्रिप्टोकोकस, चौथा मैलासीजिया फरफर। तो आपको पता है मैलासीजिया फरफर को सीधे तौर पर आप आइसोलेट करने में मुश्किल पाएंगे। इसी तरीके से कुछ और एग्जांपल्स को लेकर के भी पीजीआई में क्वेश्चन पूछा गया था। न्यूमोसिस्टिस जिरोविकाई उसका आंसर होगा। दूसरा राइनोस्पोरिडियम सीबेरी, यह भी ग्रोथ करने में मुश्किल आता है क्योंकि ये बेसिकली इसको बैक्टीरिया माना जाता है, इसलिए यह फंगल के कल्चर मीडियम पर इसको बेहतर तरीके से ग्रो करा पाने में मुश्किल आती है। ये दोनों ही एग्जाम्पल पूछे गए हैं। ट्रीटमेंट के ऑप्शंस की बात करें तो यहाँ पर कई मंथ्स तक ट्रीटमेंट देना पड़ता है और ट्रीटमेंट देने के कई महीनों के बाद भी ऐसा देखा गया स्किन का कलर जो हाइपोपिगमेंटेड हो गया है वो बहुत हद तक नॉर्मल नहीं हो पाता है। तो यहाँ पर कई महीने लग जाते हैं नॉर्मल होने में। यहाँ तक कि आपने एंटी फंगल ट्रीटमेंट दिया, आपको बेनिफिट भी मिला है, लेकिन स्किन का टोन आने में समय लगता है। ये पेशेंट को हमें बताए रखना होगा। इसमें कौन-कौन से ड्रग्स दी जाती हैं। टॉपिकल एजेंट्स का इस्तेमाल ज़्यादा बेहतर होता है। अगर टॉपिकल का इफेक्ट नहीं हो रहा तभी हम ओरल ड्रग्स देते हैं। तो टॉपिकल में आप जानते हैं एजोल ग्रुप्स दिया जाता है। टॉपिकल में एजोल्स ड्रग ऑफ चॉइस हैं, जैसे कोट्रीमॉक्साजोल, इकोनाजोल, मिकोनाजोल, सर्टोकोनाजोल, कीटोकोनाजोल, इनके एग्जाम्पल्स हमें याद रखने हैं। इसी तरीके से अगर ओरल में देखना चाहते हैं तो इट्राकोनाजोल, ओरल फ्लूकोनाजोल दिया जा सकता है।
टॉपिकल में कुछ और ड्रग्स भी ट्राई किए जा सकते हैं। टॉपिकल टर्बेनाफिन दिया जा सकता है, टॉपिकल सिलीनियम सल्फाइड भी ट्राई किया जा सकता है एड ऑन थेरेपी के रूप में। ध्यान रखना है ओरल टर्बेनाफिन का कोई रोल इसमें नहीं देखा गया है। इसी तरीके से ओरल ग्रिसियोफल्विन से भी कोई बहुत ज्यादा बेनिफिट्स नहीं देखा गया है। रट लेना है, रट लेना है टीनिया वर्सिकोलर को लेकर के एम्स में क्वेश्चन पूछा गया है। Griseofulvin is effective in all except, हम फार्मा के पॉइंट ऑफ व्यू से इस पर बात करेंगे। ध्यान रखना है टीनिया कैपिटिस में इसका इफेक्ट बहुत अच्छा होता है ओरल ग्रिसियोफल्विन का। टीनिया वर्सिकोलर में नहीं होगा, अभी हमने यही बात डिस्कस किया है। टीनिया कार्पोरिस में भी इफेक्ट देखने को मिलता है, टीनिया अंगम में भी इसका इफेक्ट देखने को मिलता है। कई बार हम देखते हैं मदर अपने बेबी को लेकर के आती हैं हाइपोपिगमेंटेड पैच के साथ, जो कि पिट्रियासिस एल्बा का मामला होता है। पिट्रियासिस एल्बा ये क्या होता है, इसको बारे में भी पता होना चाहिए ताकि हम डिफरेंशियल डायग्नोसिस बना सकें। तो करीब करीब पांच परसेंट बच्चों में ये देखा गया है, जो कि छोटे बच्चों में होगा, बिफोर प्यूबर्टी हो सकता है। आप, अ, समझ लीजिए बच्चों की कॉमन प्रॉब्लम होती है, फेस, नेक और आर्म पर हाइपोपिगमेंटेड पैचेस नजर आते हैं। ये स्केली भी हो सकते हैं, हाइपोपिगमेंटेड भी हो सकते हैं। और इसका कारण क्या होता है, न्यूट्रिशनल डिफिशिएंसी हो सकता है, माइल्ड डर्मल इन्फ्लामेशन हो सकता है। इसके डिफरेंशियल डायग्नोसिस बनाने की जरूरत होती है विटिलिगो या टीनिया वर्सिकोलर, जिसके बारे में अभी हम बात कर रहे हैं, ये इसके डिफरेंशियल डायग्नोसिस होते हैं। ल्यूब्रिकेशन किया जा सकता है, माइल्ड इन्फ्लामेशन अगर है तो वहां पर टॉपिकल स्टेरॉयड का इस्तेमाल किया जा सकता है। न्यूट्रिएंट्स टॉनिक, आप समझ लीजिए बच्चे को हम कहेंगे कि उसका न्यूट्रिएंट भी ठीक ठाक कर दीजिए, अपने आप ये ठीक हो जाएगा।